हेलो एवरीवन, आज हम कक्षा बारह के पहले चैप्टर एक या जिसमें हमने Electrostatics पढ़ा था अध्याय एक में, उसके अंदर अंतर्गत एक नया टॉपिक लेकर आए हैं जिसमें जिस जो है अनेक आवेशों के बीच बल, या फिर इसे हम अध्यारोपण का सिद्धांत भी कहते हैं। या ये एग्ज़ाम में कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है कि अनेक आवेशों के कारण किसी एक आवेश पर लगने वाले बलों के लिए लगने वाले बलों का लगने वाले बल का व्यंजक प्राप्त कीजिए, या किस प्रकार से किसी एक चार्ज पर बल को ज्ञात करेंगे। तो फिलहाल इसमें अनेक आवेशों के बीच बल या अध्यारोपण का सिद्धांत कुछ ये है। ये एक तरीका है अनेक आवेशों के बीच किसी एक आवेश पर बल निकालने का। चूँकि कूलाम के नियम में हम क्या करते थे कि दो आवेशों के बीच बल ज्ञात कर सकते हैं, दो बिंदु आवेशों के बीच बल ज्ञात कर सकते हैं। और इस अध्यारोपण के सिद्धांत में क्या है कि अगर हमारे पास बहुत सारे चार्ज हैं तो हम किसी एक चार्ज पर या किसी एक आवेश पर जो बल निकालना चाह रहे हैं, कितना बल उस पर लगेगा, तो हम एक एक कर कर जितने भी आवेश हैं उन सब के द्वारा बल निकालेंगे और उनके सदिश योग जो होगा वो उस एक चार्ज पर बल लगेगा। तो अध्यारोपण का सिद्धांत क्या है, यदि निर्वात में यदि निर्वात में n आवेश Q1, Q2, Q3, Qn स्थित हैं तो किसी एक आवेश पर पर लगने वाला बल वाला बल अन्य आवेशों के कारण के कारण उस आवेश पर उस आवेश पर लगने वाले वाले बलों के सदिश योग के बराबर होता है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि अगर हमारे पास बहुत सारे चार्ज हैं एक साथ रखे हुए हैं और किसी एक चार्ज पर, किसी एक आवेश पर हमें बल ज्ञात करना है, तो हम उन जो अन्य चार्ज हैं उन सब के द्वारा उस एक पर आवेश, उस एक आवेश पर बल निकालेंगे, जिसे हम दो बिंदु आवेशों की सहायता से, दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाले बल यानी कि कूलाम के नियम द्वारा निकाल सकते हैं और उनका सदिश योग कर देंगे तो उस एक आवेश पर लगने वाला, उन आवेशों के कारण लगने वाला बल ज्ञात कर सकते हैं। ये ये कह रहा है यदि निर्वात में एन आवेश स्थित हैं तो किसी एक आवेश पर लगने वाला बल अन्य आवेशों के कारण उस आवेश पर लगने वाले बलों के सदिश योग के बराबर होता है। जो बल जो बल एक एक करके ज्ञात किए गए हैं, अर्थात मतलब उन मतलब जितने भी आवेश हैं उनके द्वारा एक एक द्वारा एक एक के द्वारा जो बल लगा है उसे ज्ञात करके और उन सब का योग कर देंगे तो किसी एक आवेश पर लगने वाला बल हम ज्ञात कर सकते हैं। और इसमें यह बात याद रखनी है कि जो किसी भी एक आवेश द्वारा, मान लो जैसे फॉर एग्जांपल कितने तीन आवेश हैं, मान लो अभी हम तीन के लिए बात करते हैं कि तीन आवेश हैं और किसी q1 पर हमें बल ज्ञात करना है तो q2 के कारण q1 पर बल निकाल लेंगे, q3 के कारण q1 पर बल निकाल लेंगे और इन दोनों का सदिश योग कर देंगे तो q1 पर कुल बल निकल जाएगा। परंतु किसी भी एक आवेश द्वारा, मतलब इसके द्वारा जो इस पर बल लग रहा है, q1 के द्वारा, Q3 के द्वारा q1 पर जो बल लग रहा है वो इस बल को यानी कि इन दोनों के बीच के बल को इफेक्ट नहीं करता है। ये इंपॉर्टेंट है। अन्य किसी एक आवेश द्वारा आवेश द्वारा द्वारा लगने वाला बल लगने वाला बल अन्य आवेशों के बल को प्रभावित, ये इंपॉर्टेंट बात है, प्रभावित नहीं करता है। इसे अध्यारोपण का सिद्धांत कहते हैं। अब वही बात है, इस ये एक मेथड है, यानी कि जो अनेक आवेशों के बीच जो बल निकालना है ये एक मेथड है। अगर आपसे ये कह दिया जाए कि किसी चार आवेश हैं एक वर्ग के कोनों पर रखे हुए हैं, एक वर्ग के कोनों पर रखे गए हैं, मान लो ये हैं, ऐसे ये बोलते कि यहाँ चार चार्ज रखे हैं, आवेश रखे हैं और किसी एक पर बल ज्ञात करें, यानी कि न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए इसको हम आ, मतलब किसी एक आवेश पर बल निकालने के लिए हम अध्यारोपण का सिद्धांत ज्ञात करेंगे। मतलब इसके द्वारा इस पर बल, इसके द्वारा इस पर बल और इसके द्वारा इस पर बल, इस पर सबके द्वारा बल निकाल लेंगे और इन सबको हम क्या करेंगे, उनका सदिश योग कर देंगे, तो उस चार्ज पर बल हम ज्ञात कर सकते हैं। तो फिलहाल इसके सूत्र के लिए हम क्या करते हैं, पहले हम इसके सूत्र के लिए, चूंकि एन आवेशों के लिए निकालना है तो पहले हम तीन आवेशों के तीन आवेशों के एक निकाय पर बात करते हैं और तीन के लिए ज्ञात कर लेंगे, तो फिर हम इसे जर्नलाइज कर देंगे, यानी कि सबके एन फॉर्म, एन की फॉर्म में लिख देंगे। तो फिलहाल तो आवेशों, तीन आवेशों q1, q2 व q3 के लिए ये सब यहाँ दिखाया गया है कि q1, q2, q3 ये रखे हुए हैं और इनके स्थिति सदिश Q, q1 का R1 है, q2 का R2 है और इसका Q3 का R3 है और q2 का R2 है। अब हम क्या करते हैं, Q2 के कारण ज्ञात करते हैं, Q2 के कारण Q1 पर बल, इसे हम नाम दे देते हैं F one two one two, और इसे हम लिख सकते हैं कूलाम के नियम से, मतलब one upon four pi epsilon naught Q two Q one बटे R R one two one two square और आर वन टू, ये इसका स्थिति सदिश है, यानी कि ये एफ वन टू आया क्यू टू के कारण। इसी प्रकार क्यू थ्री के कारण q1 पर बल, इसका नाम दे देते हैं एफ वन थ्री, यानी कि ये वन थ्री ये सिंबल हमने जब सदिश सॉरी कूलॉम के नियम का सदिश रूप पढ़ा था तो उसमें ये सिंबल सब समझाया था। यानी कि इसका मतलब है कि पहले आवेश पर तीस क्यू थ्री के कारण लगने वाला बल। तो इसे भी हम ऐसे लिखें one upon four pi epsilon naught, चूँकि ये निकाल रहे हैं तो इनके डिस्टेंस कितनी है यहाँ क्यू थ्री के, तो ये इनके स्थिति सदिश हो जाएगा Q one Q three Q one upon R one three का स्क्वायर और आर वन थ्री का स्थिति सदिश। चूँकि अध्यारोपण का सिद्धांत ये कहता है कि इन जितने भी आवेश हैं उन सब के उनके द्वारा एक एक आवेश के द्वारा बल निकाल लिया जाए एक आवेश पर और उनका सदिश योग कर दिया जाए। अगर F one two F one three का सदिश योग करेंगे हम आ, समांतर चतुर्भुज नियम से, तो इन इसका इसका इसे यहाँ ले जाएं, इन दोनों का सदिश योग इनका विकर्ण होगा, अर्थात q1 पर लगने वाला बल, इसे हम F1 का नाम दे देते हैं क्योंकि हम Q1 पर ज्ञात करना चाहते हैं। ऐसे ही हम Q2 पर भी ज्ञात कर सकते थे, तो ये हो जाएगा F one two plus F two sorry one three. अब इन्हें ऐड करें, चूँकि आप देख रहे होंगे जब इन्हें ऐड करेंगे one upon four pi epsilon naught Q one common आएगा, one upon four pi epsilon naught Q one Q two और आर वन टू, इस आर वन टू स्क्वायर लिख देते हैं और आर वन टू। ऐसे ही Q one Q three upon R one three square और आर वन थ्री सदिश, एकांक सदिश। ये हमारा जो बल है ये है तीन आवेशों के निकाय के कारण। अगर हम इसे एन निकायों के लिए लिखें इसी प्रकार एन आवेशों के कारण आवेशों के निकाय के लिए के लिए किसी एक आवेश, मान लेते हैं q1 के लिए q1 आवेश पर पर लगने वाला बल एफ वन बराबर, जैसे हमने टू के कारण, थ्री के कारण, अगर एन है तो टू के कारण, थ्री के कारण, फोर के कारण, एन के कारण, तो इसे लिखेंगे one upon four pi epsilon naught. ध्यान देंगे यहाँ q1 है, q2 है, q1 क्योंकि q1 पर ज्ञात कर रहे हैं तो q1 सबके साथ है, तो इसी प्रकार हो जाएगा q1 q2 upon R one two square और आर वन टू सदिश कैप। वन अपॉन q1 पर ही ज्ञात कर रहे हैं, Q three upon R one three square और आर वन थ्री कैप। इसी प्रकार अगर एन के लिए लिखें तो q1 qn बटे आर वन एन और आर वन एन कैप, ये स्क्वायर, ये फॉर्म हो जाएगा। इसमें से q1 कॉमन आ रहा है तो अगर इसे हम ऐसे लिख दें F is equal to Q one, जिस पर हमें निकालना है वो फोर्स यहाँ, वो आवेश यहाँ आया फोर पाई एप्सिलॉन नोड, ये बचेगा आपका Q two upon R one two square और आर वन टू कैप। ऐसे ही Q three upon R one three square और आर वन थ्री कैप। ऐसे ही Q N upon R one N square और आर वन एन का कैप। इस प्रकार से तीन है तो तीन तक, चार है तो चार तक, पाँच है तो पाँच तक। तो अभी से अगर समेशन की फॉर्म में लिख देते हैं एफ इज इक्वल टू मतलब क्यू वन, जिस पर आपको मान लो द क्यू थ्री पर निकालना है तो यहाँ क्यू थ्री आएगा, फिर यहाँ Q Q one, Q two, Q three यहाँ नहीं आएगा, क्यू फोर, क्यू फाइव, इस प्रकार से। तो यानी कि फोर पाई एप्सिलॉन नोट। तो समेशन में अगर इसे लिखना चाहें Q I upon R one I का स्क्वायर और आर वन आई कैप, यानी कि ये समेशन की फॉर्म हो गई। और आई जो है आपका वो स्टार्ट होगा कहाँ से, टू से, क्योंकि वन पे निकाल रहे हैं तो टू से एन तक। तो ये जो है हमारा एन आवेशों के लिए एन आवेशों के निकाय में किसी एक आवेश पर अगर ये मान लो इनमें से Q2 पर निकालना होता है ना, तो यहाँ Q2 आता। तो फिलहाल ये जो था हमारा अध्यारोपण का सिद्धांत था, और ये एक मेथड है कि बहुत सारे आवेश अगर आ, मतलब दो से अधिक आवेश अगर आपके किसी निकाय में है, किसी सिस्टम में है, तो उन पर किसी एक आवेश पर हम बल कैसे ज्ञात करें। तो फिलहाल इतना ही, इसे आप नोट करें और नेक्स्ट लेक्चर में इसी से रिलेटेड जो न्यूमेरिकल्स होंगे वो लेके आएंगे। और इस पर न्यूमेरिकल कुछ इस प्रकार के कह सकता है कि मान लो ये ट्रायंगल है और इस पर यहाँ तीन चार्जेस रखे हैं, तो इसके सेंटर पर केंद्रक पर एक कोई आवेश रख दिया है तो कितना फोर्स लगेगा। ऐसे ही ये चतुर्भुज में भी कह सकता है कि यहाँ चार आवेश रखे हैं, इस पर बल ज्ञात कीजिए या इसके केंद्र पर बल ज्ञात कीजिए। तो ये एक सिस्टम बनेगा अनेक अनेक आवेशों का, तो उसमें हम इस मेथड को यूज करेंगे। और ये एग्जाम में लिखने के लिए ये भी आ सकता है कि अनेक आवेशों के के निकाय में किसी एक आवेश पर बल ज्ञात करने के लिए व्यंजक लिखी प्राप्त कीजिए। तो फिलहाल अध्यारोपण का सिद्धांत और ये चीज़ें न्यूमेरिकल्स में बहुत काम आएंगी। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम न्यूमेरिकल के साथ। धन्यवाद।